हेलो वीडियो लोग तो कैसे हो आप सभी लोग तुम्हें एक गोर तपस्या के बाद फिर से आ चुका हूँ आप सभी के साथ थोड़े कॉंटेंट शेयर करने के लिए डिलेटर सेंक है तो यार आज हम सभी लोग साथ में मिलकर बनाते हैं खुश्यों वाली रंग बरी हॉली तो आए हम से भी लोग खेलते हैं एक साथ तो दोस्तों मगर वीडियो को सुरू करने से पहले शोट आउट देना चाहोगा पिछले वीडियो के विनर को जिन्होंने आंसर दिया था सही वाला आगर आप भी वीडियो के विनर बनना चाहते हो तो इस वीडियो में पूछे जाने वाले क्वेशन कांसर देते रही है और क्या पता यार कभी आप भी विनर बन जाओ हमारे वीडियो के तो या जली साब वीडियो को सुरू करते हैं विकोज यार इस वीडियो के अंदर काफ़ जदा एकसाइटिंग फिंस है जो कि आपको देखने में काफी मजा इस वीडियो में काफ इतना सप्राइज बरे हुए है और तो वर आज में दो बोनस एनिमे लेके आया हूँ और वो बोनस एनिमे आपको वीडियो को एंड तक पता चली जाएगी कि वह कौन से होगे ओके सो अब वीडियो को कद्देत है सरू सो लाइट्स बिगिइन तो फर्स्ट और मेरे प्यारे दोस्तों हम सबसे पहरे देखने वाला है सिंचन के डिलेटर सीन जो कि बच से बत्तर हो गए थे बैसिकली यह सिंचन का ओल्ड एनिमेशन है इतना ओल्ड कि यार आप लोग एनिमेशन देखोगे तो आपको पता चली जाएगा कि यार इसका एनिमेशन थोड़ा सा डल था मगर जो भी हो इसकी कॉमेडी तो भाई ओपी थी हमेशा की तरह तो आएए देख लेते हैं यह कौन से सीन था तो पहले वाला डिलेटर सीन में ऐसा कुछ होता है कि आपर सिंचन और उसकी मोम खाना खा रहे होते हैं टीवी देखते-देखते मगर उसकी मोम टीवी ओफ कर देती हैं शेनतो बॉलते जिए कि आर ऐसे मत खाऊ या करो देखते हुए है तो सिंचन कहते हैं यह एसे क्यों कर रहे हो आप पूराने ख्याल वाले हो यह बुड़े लोग हो सो यार तो फिर सिंचान की मौमिशी कहते है कि यार तुम अपने पापा से कुछ देखो और सीखो यार कुछ तुम मगर सिंचान कहता है कि पापा कौन से वाल है पापा आप खुद ही देख लो पापा क्या ही कर रहा है मगर यार मुझे यह पता नहीं चल रहा है यार सिंचन तो हम समझ सकते हैं मगर उसके पापा भी यार एक नमबर के चालो इंसान है यार यह भी देन दोस्तो इसके बाद जो डिलेटर सीन नमबर टू है वो तो यार गजब भी है यार आप देखके शोक हो जाओगे एकदम तो इस सीन में कुछ ऐसा सीन क्रेट हो जाता है कि यहां पर उस इंचन की पूरी खाना खाने बैटी होती है और यहां पर जो हमरा सिंचन होता है व तुम जाओ जल्दने से हाथ दो कर रहा है कि आप एस हाधनी जाधनी तो है कि यह पर घ्क ना कि मत जब अब बैटे हैं डोनों ही एक नंबर are वेल दूस्तों अब बढ़ता है डुरेमौन का डिलेट वाला डिलेटर सीन हो देखके भी में शोक हो गया था काफी ज़्यादा क्यार मुझे नहीं पता कि डॉरेमौन के अंदर ये सीन रहा यार सच निज हमसि हो आप लोग नाम मुझे पता नाइट यह मूवी मुझे यह पता है यह सब्सक्राइब सीन मिला है इस आप लोग हमें बता सकते हो ठीक है इन्फोर्मेशन के लिए इस इस में इसा होता है यह आप अंदर की स्टोरी कुछ अलगी होते हैं जिसमें लड़का और लड़की यार फोड़े ओपन सीन में होते हैं थोड़े तो नहीं पूरे ही नेकेड होते हैं यहां पर हमें तो चाहित अब यहां गया किया था नहीं को बेटए होते हैं और वह यह कुछ योगा चन होगी होगी मुझे नहीं पता मगर थोड़ी दिए बाद आउज ऐसा कुछ रियक्शन कर देते और उसके हाथ देख सकते भी कहा जा रहे है और इसी वज़े से यह वारा सीन भी जो था वो कर्ट कर दिया गया था टेलेविजन में से क οποсь दूंते हैं और फिर हमें शुज़ुका का एक और बाटकप सीन दिखाए गया है दोरे मों में यार दोरे मों में यह बात हिए मुझे बड़ी मजडर लगी कि यहार सुजुका के बाटप के सिन यार बहुर बहुर करीण हूने दिखाए है कि यह फैंसर्इजस हो त में आपको रिजन मिल ही जाएगा और उसके बाद हमारे पास सुजुका का यह वाला बाटब सीन आया है जिसमें सुजुका काफी डरी हुई है मुझे लगता है कि यह आप नोविता ने सुजुका को देख लिया होगा उसको पकड़ लिया होगा ना आते हुए जो कि हमारी न बॉनस एनीमे की तो आज के दिन के लिए मैं दो बॉनस एनीमे लेके आया हूँ सीफ वर सीब आपके लिए एक है डिमन स्लेयर जो की काफी ऐनीमे है आप सभी में से किसी ने तो देख आए होगा और दूसरा है हमारा वन औली पर मैं जिसको तो हम सभी लोग जानते है तो सब्सक्राइब करता है तो दोस्तों अगर आपने डिमन स्लेयर नहीं देखा है तो अभी भी मैं आपको यह रिक्वेस्ट करूगा कि यार देख के आओ ओके यह बहुत ही ऑसम एनीमे है यार इसका लेवल अपर लेवल है इसकी बारे में मैं आपको भाती नहीं कर सकता यह फाड़ू एनीमे है और इसमें यह वाले सीन आई हाए यह सब कुछ आपनों आप लोग मिस मत करो यार देख के आओ काफी मजाएगा दोनों तरफ से मजाएगा तो यह आपर फर्स्षीन यह वाला होता है कि आप डिमन स्लेयर के जो फैन सर्विस होते हैं यही वाली फैन सर इस चाइना में थोड़ी सेंश और गोसित कर दी गई थी इसी वज़से उन लोगों ने डिमन स्लेयर के एनिमेशन को थोड़ा एडिट करकर री अपलोड किया था अपने चाइना में ठीक है तो वह वाला सीन यह वाला था यहापर आप देख सकतो कि यहापर तीन लड़कि और उस औरत का आप लोग आउटफिट देख सकते हो जैपनिस जर्में और यहाप देख सकते हो सेकेंड वाले में चाइनीज वर्जर में क्या ही आउटफिट उसने पैर रखा है मतलब कि यह एकदम संसकारी पुत्री लग रहे है एकदम संसकारी औरत ओके डन इन उसके बा है और इसका आउटफिट आप देख सकते हो एसा वाला था मगर इसको चाइनीज में एड करकर कुछ ऐसा वाला बना दिये गया था जो कि इसमें काफी दिदा फर्क नहीं लगता बस यार थोड़े थोड़े एडिट सीन है जो कि थोड़े आप अपने आप से भी पकड़ सकते अपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं गया तो जली से कर दो क्या आपको ऐसे ओसम कॉंटेंट कभी भी नहीं देखने अपने लेगे यूट्यूब के अंदर सो यह जली से कल ठीक है हमें उससे मोटिवेशन भी मिलता है यह आपर पर मैं जो होता है मिकलत की उसका नाम मिच सौक हो जाओगे तो उसके दोस बैसिकले सा करता है कि आरहों मिचुर का टावल होता है वह खिच लगते हैं मुझे पाताञी कि सलुकर है उनको साथ कुछ देखना होगा थ़ोड़ा बड़ा हुआ पातानी क्या देखना उन लोगों को यार अपता नहीं किinação को सूथ इसन को देखने के बाद आप लोग पर्मैन को सुन दोगी यह तो यह तो यह पर देख लो कि वो सिंग क्या ही था आपने देखे लिए होगा कि पर मैंने क्या खिया यार बोली बच्चीयों के साथ इसा करता है वह तो एक छोटी बच्ची थी यार पर मैंने तुम नहीं समझ सकते तो यह पर मैंने एसी कुछ हरकत की थे इस एपिसोड के अंदर तो यह इसको इंडिया में नहीं दिखाया गय कि अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को स्क्राइब नहीं किया तो जल्ले से कर लो कि आप ऐसे ही कॉंटेंट आगी भी देखना चाहोगे और मिस्स नहीं करना चाहोगे हमारी वीडियो तो जल्ले से सब्सक्राइब कर लो और हाँ यह बताओ कि यह कौन सा पोकेओन है अगर आपको इसका आंसर पता है तो इसे कमेंट बोक्स में लिख दो कर आपका आंसर सही हुआ तो आपको भी मिले का शौट आउट नेक्स्ट वीडियो में तो जल्ली से जा और नीचे टाइब कर रहे इस पोकेओन का नाम और आंसर दो पोकेक्वीज का तो दोस्तों अब हम सब्सक्राइब करता है तो इसमें आपको एक क्यारक्टर देखने को मिली गया होगा जिसका नाम था रूडि जो कि एक वाटर टाइप टैनर था मिस्टी के जैसे ही और इस एपिसोड में मिस्टी और रूडि के बिहेवियर को भी हमने देखा था काफी अच्छा था उन दो करते हुए रूडि ने मिस्टी को यह बोला था कि यार तुम क्यों ना यही यही पर मेरे साथ रहो और हम दोनों एक साथ ही पोकेमोन वोटर टैप पोकेमोन की यार ट्रेनिंग करा करेंगे और बाकि सब कुछ उन लोगों का ड्रीम में हो था सब कुछ एक सेमी था और इसी उसी एपिसोर में मगर वो ह歌 में पाते हैं जो कि मैँ आपको पहले बताया वो यह दो में इसको बूहा है था इंगलिस में था चैन्ज कर दिया गए था पोकेमोन में में अब जो यूसा प्र तो उसने इसके साथ अपना सफर आरी करने का सोचा था तो यार बस इतने आज की वीडियो में यार होप कि आज वीडियो को काफी मज़ा आया होगा और यार इस वीडियो को बनाते बनाते यार मैं भीगल गया लिटरली क्योंकि आपर बहुत ज़्यादा गर्मी है और यार मैं फैन आफ करके बैटा था कि कि आपको उची सी वीडियो क्वालेटी दे पाऊ सो वेल यार आप लोग अपने वीडियो में तब तब के लिए हमारी यह ओल्ड वीडियो से वह जड़ा एक बात देख लो ओके तो बाइबाइब आई